नमस्कार, मैं हूं दीपिका ध्रुव, आप देख रहे हैं RJ News के entertainment शो। आज मैं आपको इन दिनों सोशल मीडिया में तेजी से वायरल हो रहे वीडियो के बारे में बताने जा रही हूं, जिसे आप देखकर अपनी हंसी रोक नहीं पाओगे। पाकिस्तान की एक महिला रिपोर्टर का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में महिला रिपोर्टर एक युवक को जोरदार थप्पड़ जड़ते हुए दिख रही है। महिला रिपोर्टर ने सबके सामने युवक पर हाथ उठा दिया, जिसका वीडियो खूब वायरल हो रहा है। बता दें कि एक महिला रिपोर्टर का युवक को थप्पड़ मारने का ये वीडियो पाकिस्तान पत्रकार नाइला इनायत ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल के सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है। यूजर्स भी अभी वायरल वीडियो पर जमकर मजे ले रहे हैं, तो वहीं कुछ लोगों ने इस महिला रिपोर्टर को लेडी चांद नवाब कहना शुरू कर दिया है। शादी सात फेरों से बना जन्मों का एक बंधन है। इस बंधन में कुछ शर्तें भी होती है जो सिर्फ दुल्हा दुल्हन के बीच की बात होती है। लेकिन भैया, इन दिनों सोशल मीडिया पर एक कपल का शादी का कॉन्ट्रैक्ट खूब चर्चे में है। इस कॉन्ट्रैक्ट में दुल्हन के ऐसी ऐसी शर्तें रखी है कि वे वीडियो देखने के बाद कई लड़कियां बोल रही है कि वो भी शादी में ऐसी शर्तें रखेंगी। सही में कुछ शर्तें तो इतनी हैरान करने वाली है कि दूल्हा भी शायद सोचने में एक बार मजबूर हो जाए, शादी करूं या नहीं। इस वायरल क्लिप में हम देख सकते हैं कि दूल्हा दुल्हन बैठकर एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर रहे हैं। उन्होंने अंग्रेजी में आठ शर्तें लिखी है। पहली शर्त की दोनों एक महीने में सिर्फ एक पिज़्ज़ा खाएंगे। दूसरे शर्त के मुताबिक दूल्हे को हमेशा घर के खाने ही खाने पड़ेंगे। तीसरे शर्त के मुताबिक दुल्हन के लिए जिसके अनुसार उसे शादी के बाद हमेशा घर में साड़ी पहननी पड़ेगी। चौथे शर्त के मुताबिक दूल्हा नाइट पार्टी तो कर सकता है लेकिन अपनी पत्नी के साथ। पांचवी शर्त के मुताबिक दोनों रोज जिम जाएंगे। छठवीं शर्त के मुताबिक दूल्हे को रविवार नाश्ता बनाना होगा। सातवीं शर्त के मुताबिक हर पार्टी में दूल्हा सुंदर तस्वीर खींचेगा। आठवीं शर्त के मुताबिक हर पंद्रह दिन में दूल्हे को उसे शॉपिंग पर ले जाना होगा। कई बार ऐसा होता है जब तकनीक का कमाल देखने को मिलता है। ऐसा ही कमाल उदाहरण चीन के शंघाई शहर में सामने आया है, जब वहां की सौ साल पुरानी एक बिल्डिंग अचानक से चलने लगी। यह तब हुआ जब उस बिल्डिंग को मशीन के सहारे एक जगह से दूसरी जगह रख दिया गया। वह बिल्डिंग जस की तस खड़ी रही। इसका एक वीडियो सामने आया है। दरअसल इस वीडियो को कई यूजर्स ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है। रिपोर्टर्स के मुताबिक शंघाई शहर में कई जगहों पर सरकारी तरीके से बिल्डिंग का काम चल रहा है और पुरानी इमारतों को स्थान बदला जा रहा है। इसी कड़ी में वॉकिंग मशीन और अन्य उपकरणों की सहायता से अब तक की सबसे भारी इमारत को इधर से उधर कर दिया गया है।
आईपीएस अधिकारी की ओर से शेयर किया गया कुत्ते का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। लोगों को यह वीडियो खूब पसंद आ रहा है और शेयर किया गया ये वीडियो इसे देखने के बाद सैकड़ों यूजर्स ने कमेंट भी किया है। 12 सेकंड का इस वीडियो पर कुत्ते पानी पीते हुए नजर आ रहा है। खास बात यह है कि कुत्ता पानी पीने के बाद खुद ही नल की टोटी को बंद कर देता है। जी हाँ, वीडियो में दिख रहा है एक प्यासा कुत्ता नल के पास जाता है और अपने मुंह से टोटी को घुमाकर चालू कर देता है। इतना ही नहीं, पानी पीने के बाद कुत्ता टोटी को बंद भी कर देता है। कुत्ता नल को दोबारा चालू और बंद करता है। अंत में अपनी प्यास बुझा लेने के बाद टोटी को मुंह में घुमाकर बंद कर देता है, वहां से चला जाता है। इस तरह वह पानी को बर्बाद न करने की सीख देता है। सोशल मीडिया पर कुछ वीडियो ऐसे ही वायरल हो जाते हैं जिन्हें देखकर लगता है कि इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है। हाल ही में ऐसा ही एक वीडियो सामने आया है जब चींटियों का एक छोटा सा ग्रुप मिलकर इतनी लंबी सोने की चैन खींच दी कि लोग देखते ही रह गए। दरअसल इस वीडियो को ट्विटर पर भारतीय वन सेवा के अधिकारी सुशांत नंदा ने शेयर किया है। उन्होंने वीडियो को पोस्ट करते हुए कैप्शन में लिखा है, ये चैन स्मगलर है, इन चोरों पर किसी तरह का मुकदमा किया जाए। वीडियो में दिख रहा है कि चींटियों का एक बस्ती में दिखाई दे रही है जो सोने की जंजीरों को किसी चट्टानी इलाके में खींच रही है। यह भी दिख रहा है कि सोने के इस चैन के दोनों तरफ काली चींटियां लगी हुई है और इसे एक तरफ खींचकर तेजी से आगे बढ़ रही है। वीडियो देखकर ऐसा लग रहा है कि यह वीडियो किसी चट्टानी इलाके का है। हालांकि वीडियो के अंत में यह नहीं पता चल पाया कि चींटियां का झुंड उस चैन को कहां तक खींचकर ले गया।